हलो फ्रेंड्स इस वीडियो में हम आपको ऐलमॉक्स 500 mg कैपसुल के बारे में जान करेंगे दोस्तो ऐलमॉक्स 500 mg टेबलिट अलकेम फार्मासियूटिकल्स कंपनी मनाती है यह एक जेनरिक पोड़क्ट है इसकी एक इस ट्रिप में 10 कैपसुल आती है और इसकी MRP लगभग 60 रुपए रहती है जेनरिक होने के कारण यह आपको मार्केट में 15-50% डिसकाउन में आसानी से मिल जाएगी दोस्तो ऐलमॉक्स कैपसुल में ऐमॉक्सिसलिन 500 नामक तत्तो मिला रहता है यह एक अंटीबायोटिक प्रोडक्ट है यह कैपसुल बैक्टेरिया संकर्मन के उपचार में किया जाता है अंटीबायोटिक याने आपको यह कैपसुल सरदी, खांसी, बुखार, गले में प्राबलम, घावा और सुखाने आदी में काम आता है यह कैपसुल जिवानु सुराशात्मक कवर को बनने से रोकर बैक्टेरिया को मारता है जिसे उनके लिए जीवित रहने की अवश्यक्ता होती है एलमॉक्स 500 कैपसुल को 20 वर्ष से उपर के लोगों को ही लिया जाना चाहिए उससे कम के लिए 200 पावर आता है दोस्तो इस कैपसुल को पानी के दौरा भोजन के बाद पूरा निगलना चाहिए इससे चबाना या क्रश नहीं करना चाहिए इस कैपसुल को डाक्टर की सलाष से ही लेना चाहिए दोस्तो आपने जाना इसके यूजस और डोसेस के बारे में आईए जान लेते हैं इस कैपसुल को खाने से क्या-kया साइड इफेक्ट हो सकते हैं दोस्तो एलमॉक्स 500 mg कैपसुल को लेने से आपको उल्टी एलर्जी की प्रतिक्रिया हो सकती है, जीब मच्ताना हो सकता है, दस्त हो सकते हैं, चक्कार आ सकता है आदी, तो दोस्तो ये थी जानकरी, जाने से पहले हम आपसे रिक्वेश्ट करेंगे कि प्लीज अगर आपने हम हमारा चैनल अब तरह सब्सक्राइब नहीं किया है, तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेजिए, और बगल में ही बेल आइकोन है, उससे टैप कर लेजिए, आज के वीडियो में इतना ही, वीडियो देखने के लिए आपका बहुत-बहुत धन्यवाद,